हे गाइस, कैसे हो आप सभी। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ओप्पो के ColorOS 14.1 Update के बारे में। अब भले ये जो नेम है ना वो आपको देखने को नहीं मिलता है 14.1, लेकिन इसकी जगह आप लोगों को बहुत सारे 14.1 के फीचर्स हैं वो देखने को मिल चुके हैं। जैसे कि आपके फ़ोन के अंदर नया कंट्रोल सेंटर है वो तो आपको देखने को मिलता ही है, साथ ही में ओप्पो की तरफ से एक काफ़ी स्मूथ एनिमेशन है ना उसको यहाँ पर क्रिएट किया गया है। जैसे कि आप लोग किसी एप्लीकेशन को ओपन या फिर क्लोज करते हो, सो ऐप ओपनिंग और क्लोजिंग एनिमेशन है ना वो भी आपको यहाँ पर साथ ही में देखने को मिलती है। सो आज की इस वीडियो में इसी के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। वीडियो को कंप्लीट वॉच करते रहिए। वीडियो आपको ये पसंद आती है तो आप लोग वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लेना। ओप्पो की रेनो सीरीज के और Oppo Reno 8T, Oppo Reno 8 Pro ऐसे कुछ स्मार्टफोन है जिनके अंदर आपको नया ColorOS का जो अपडेट है वो देखने को मिल चुका है, जिसके अंदर आपको सबसे बड़ा चेंज है वो ये देखने को मिलता है कि फर्स्ट तो आपके फोन का कंट्रोल सेंटर है वो चेंज हो चुका है। इसकी पूरी की पूरी जो एनिमेशन है वो तो आपको यहाँ पर चेंज मिलती है, लेकिन आप लोग देख सकते हो एक नए लुक के साथ में आपको ये वाला अपडेट है वो मिल जाता है। सो आज की इस वीडियो में इसके बारे में बात नहीं करेंगे, हम लोग बात करेंगे एनिमेशंस के बारे में। जब आप लोग किसी एप्लीकेशन को ओपन या फिर क्लोज करते हो ना तो साथ ही में जो बैकग्राउंड में वॉलपेपर है वो भी यहाँ पर जूम और जूम आउट होता है। तो ऐसी कुछ आपको नई एनिमेशन है वो मिलती है ओप्पो के नए ColorOS Update के अंदर। और अगर आप लोग इसको कंपेयर करते हो ना पुराने वाले ऑक्सीजन ओएस 14 या फिर ColorOS 14 Update के साथ में, तो आपको एनिमेशन है ना वो काफी फीकी यहाँ पर नजर आएगी। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे यहाँ पर देख ही सकते हो, किसी एप्लीकेशन को ओपन करते हो तो ओनली यहाँ पर जो एप्लीकेशन है वही यहाँ पर ओपन और क्लोज होती है, जबकि आपको बैकग्राउंड के अंदर किसी भी टाइप का जो इफेक्ट है वो नहीं मिलता है। और अब आप लोग ये देख सकते हो किसी एप्लीकेशन को ओपन और क्लोज करोगे तो आपको कैसी एनिमेशन है वो बैकग्राउंड के अंदर देखने को मिलेगी। तो यार मुझे तो ये वाला ओप्पो की तरफ से जो मूव है ना वो काफी सही देखने को मिला है। बाकी धीरे धीरे ये जो अपडेट्स हैं वो आपको ओप्पो के बाकी के जो स्मार्टफोन है उनके अंदर भी जल्दी ही देखने को मिलेंगे। ये एनिमेशन एक भी डिवाइस के अंदर आने से पहले ही मैंने आपको बता दिया था कि ओप्पो की तरफ से एक नई एनिमेशन है उसके ऊपर काम चल रहा है और जल्दी ही आपको एक नई एनिमेशन है वो यहाँ पर देखने को मिलेगी। इसके लिए आप लोग हमारी इस वीडियो को वॉच कर सकते हो। काफी पहले मैंने ये वीडियो अपलोड कर दी थी और आपको बता भी दिया था कि नया एनिमेशन है, नई एनिमेशन है वो आपको यहाँ पर जल्दी ही देखने को मिलने वाली है। अगर गाइस आपको अभी कुछ डाउट है, कुछ पूछना है तो आप लोग नीचे कमेंट कर देना। बाकी जैसे जैसे ये स्मार्टफोन के अंदर अपडेट्स है वो आएंगे ओप्पो के स्मार्टफोन के अंदर तो वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी। तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लेना। मैं मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।